नमस्कार स्वागत है आपका सीनी उस भारत में मैं हूँ आपके साथ जोती श्रिवास्तव जहां एकोर उत्तरप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितिनाज जनता को हर मूलभूत सुविधा उपलब्द करवाना चाहते हैं तो वहीं उनीके माथथ उनके मनसूबों को प प्राधिकरन से जुड़ा हुआ है जहां ततकालीन उपाध्यक्ष इंद्रमनी तुरपाथी का तबादला और या जलादिकारी के पद पर कर दिया गया है जिसके बाद लखनव विकास्ट प्राधिकरन की सीट खाली थी जिस पर उत्तरप्रदेश के मुख्य मंत्री योगी आदितनात ने अपने विशेश सच्व प्रतमेश कुमार को लखनव विकास्ट प्राधिकरन का प्रभार सौब दिया है लखनव विकास्ट प्राधिकरन की उपाध्यक्ष प्रतमेश कुमार का ये पहला जनता अदालत था जिसमें वह कुछ समय के लिए ही बैठे लखनव वीसी को सीट पर ना पाकर मायूस हो गई हलाकि जितनी देर ल्डीए वीसी बैठे उतनी देर कुछ समस्याओं को सुनते हुए तकाल जांच के आदेश दिये साथी पिछले दिनों लगे जनता अदालत में आई शिकायतों को प्रात्मिक्ता देते हुए समधान करने का निर्देश जारी किया आशियाना निवासी एक आवंटी ने बताया कि वह 12 साल से अपने मकान की रजिस्ट्री करवाने के लिए ल्डीए का चक्क लगा रहा लेकिन कोई अधिकारी उनकी नहीं सुन रहा आवंटी ने आरूप लगाते हुए कहा कि एक बार एक बाबू ने रजिस्ट्री के नाम पर उससे 5000 उपे भी एट लिए लेकिन फिर भी रजिस्ट्री ना हो सकी वही अधिकारीयों की अनसुनी के कारण शिकायत लेकर लिए की जनता अधालत में पहुँचे रिटार प्रिंसिपल ने हंगामा किया नेरू एंक्लेव निवासी रुटार प्रिंसिपल आरें श्रिवास्तव ने शुकायत करने के बाद भी समस्या का समधा ना करने कारोप लगाते हुए हंगामा किया वहीं जनता आदालत के दोरान हमारे समधाता रुटेश श्रिवास्तव ने लखनो विकास प्राधिकरन में शुकायत लेकर आए कई फरियादियों से बातचीत की इसमें हम लखनो विकास प्राधिकरन में हैं मौझूद और आज यहां पर जनता आदालत लगी हुई है अगर बात की जाए तो लखनो विकास प्राधिकरन के जो अभी तक वीसी आनि उपाध्यक्स से इंद्रुमेडी त्रिपाठी उनका और यहां पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनात के विशेश सचिव प्रतमेश कुमार ने चार्ज लिया है वो इस समय लखनो विकास प् क्या दिक्कते आपको आ रही है क्या नाम है आपका कहां से आये हैं मैं लखनो कानपूर आश्याना एल्डे कालूनी लखनो कन्यवाशी हूं मैंने मकान यहीं लाटकर आया और मेरे को मकान मिल गया रजिष्टी के लिए मैं दवड रहा हूं आज 12-14 साल से में रजिष्टी हमारा 902 है एल्डे कालूनी है कानपूर आश्याना में आपके नाम से लाट हुआ जी हमारे नाम से तो उसकी सारी किस्ते जमा है ओट्यस कराया ओट्यस कराने के बाद में हमने जो है पूरा पैसा जमा कर दिया और फिर भी जो है रजिस्ट्री हमारी नहीं पर आप जब पाँजार रुपए दिये थे एक बार उसके बार नहीं दिए नाम याद देंगे चेहरा याद है उन्होंने क्या कहा था यह करा देंगे यह वह बसके पिट टाल दिया देखिए आश्याना निमासी है इनका कहना है कि इनका 300 वर्ग फिट का एक मकान इनको अलाट को था और उसके मकान का पूरा पैसा जमा कर दिया उट्यस का ने के बाद जो भी उसकी लागत थी उस मकान का करा दिया और कोई 5,000 कोई 10,000 मांगता है हलाकि इन्होंने कहा कि एक बार इन्होंने 4 या 5,000 रुपए उसको दिये भी हैं लेकिन उसका नाम नहीं जानते हैं तो इस तरीके से लखनोविकास पराजिकरान में ये बड़ा खेल चल ला है और भी कुछ पीडित हैं उनसे जानते हैं कि क्या समस्यारी किसलिए आप लगनोविकास पराजिकरान में आप आई तो हम बसंद कुण्ज में मिला है चौथे नंबर में मिला है और क्या नाम हमारी जम्मी असी साल किये उनकी तब्या ठीक ने रहती है पैरों में तरद यह पूरा महीना हो रहा है कहते गहते किसी ने नहीं सुना पंदा दिन से अप्लीकेशन जमा है तब भी नहीं सुना कई इनके पास जो कई इनके पास जो यही बोलते रहते हैं आप या आपकी अदालत म में कहने लगे बैठो और आप से मिला जाएगा पतने कम मिलेंगे कम नहीं मिलेंगे और हम यह लिये लिये टहल तो क्या मनलब चौथे मंजिल पर दिया दूसरे मंजिल पर खाली है वो नहीं दे रहे हैं इसके नाम से लाट हुआ है हमारी चौथे फ्लोर पर दिया गया है इनकी माताजी है और वो असी वर्षी बुजूर्ग है जो चड़पाने में असमर्थ है जिसके लिए वो जनता अदालत में पहुंची थी फिलाल यहां पर अधिकारियों नो इनको टरकार करके कह दिया कि आप ऊपर किसी मंजिल पर जाई और वहां पर अधिकारी आपको मिलेंगे उसके बारे में जानकारी देंगे फिलाल लखनो विकास प्राजिकरण के उपाध्यक्ष जो नए आये हैं प्रतमिश कुमार वो इस समय विक्षार ओपन के कारक्रम में बेस्त हैं क्योंकि अभी बीस तारिक को मुख्यमंत्री के द्व आपाज दुबग्गा में 47 बटे 8 एक मकान रवःनित उखнемे इसके बगल में एक दम सटे हुए तीन मखबरे बने हुए हैं जिसके कारण में में रह पार wen ना मेरे बच्चे रह पार हा रह हैं एक मस्टिया के समाधानी यहां पर पिर आज चाहा गया पंदा दिन में देखते हैं आज लख्णव के वीसी साहब है नहीं यहाँ पर आए हैं नीचे इस्तर के जो भी सची लोग और वह स्टुन ने नहीं हो देखो पंदा दिन में क्या निसका निकलता है कि क्या समस्या रही किस वज़ा से आपको 20 साल से लखनों विकास पराजिकरण की चक्क्र लगाने पड़ रहे हैं कि किस्ते माता जी ने बराबर एक एक रुपए जोड़ के जमा किया उसके बाद यह हुआ कि माता जी ऐसा है यह मकान दो लोगों को अलाट हो गया है यहां पर कपजा नहीं बन पाएगा हम आपको कहीं और दे देंगे फिर माता जी ने बहुत प्रयास किया बहुत दोड़ भाग किया अधकारियों से बहुत मिलना जुलना हुआ दो हजार ग्यारा में एक लेटर आया उसमें यह कहा गया कि ऐसा है वहां पर जगा नहीं बची है हम आपको बसंद कुझ में दे देंगे माता जी बहुत चक्कर लगाती रही पड़ी लिकी थी नहीं तो उनके जब माता जी आती ती कोई कहता था पांसो लाओ साव लाओ आपका काम ऐसे खार आएंगे वैसे कराएंगे बाहर बैठीए पिर चक्कर काटटे काटते माता जी हो गए परिशान उन्होंने उम्मीद हुआ कि ऐसा है माता जी बाप का मकान तो नहीं मिल पाएगा आप पैसा ले लिए पैसा रिटन ले लिए पैसा रिटन लेने के लिए उन्हों अपने लिए दरुफास है कि माता जी अपने लास समय अपने मकान में देखना चाहती है और उनका मकान उन्हें दिया जाए तो ऐसे परिशान और पीडित लोग लखनो विकास प्राजिकरंड के जनता आदालत में पहुंचे हैं जिनका साथ तरवे पर यह कहना है कि लखनों विकाज प्राजकरण के जो कुछ अधिकारी थे उन्हें अधिकारियों का खाम्याजा जनता को भुकतना पड़ रहा है वो कैसे कि इनका पहले दोहरा अवंटन किया गया पहले इनको जानकी प्र वापस ले लिए तो यह किस तरह का निया है लखनों विकाज प्राजकरण के नए उपाध्यक्ष प्रत्मेश कुमार से इस आश में लोगा जनता आदालत में पहुंचे हैं कि कहीं न कहीं उनकी सुनवाई होगी उनकी जो समस्या हैं उसको दूर किया जाएगा फिलहाल बस इतना ही देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रही है सी निउस भारत